Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Torrent power लिमिटेड के analysis करेंगे और इस analysis में देखेंगे कि ये अभी अभी हम लोग को इस लेवल से और ऊपर की ओर किस तरीके से लेके जाएगा और ऑल टाइम हाई हम लोगों को कब देखने को मिलेगा। तो जिस तरीके से यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बन रहा है, हम सभी लोगों को एक चीज़ नज़र आ रही होगी। यहाँ पे इन तीनों पॉइंट को अगर ऐसे ज्वाइन करेंगे तो एक ट्रेंड लाइन नज़र आ रही होगी और इसी ट्रेंड लाइन के आसपास आके अभी इसने क्लोजिंग दिया है और बोल सकते हैं इसको यहाँ पे ब्रेकआउट दे चुका है, क्योंकि इसी ट्रेंड लाइन के बेसिस पे हमने 2-3 शेयर्स आपके साथ यहाँ पे शेयर किए थे और उनमें एक फेडरल बैंक था और 2-3 शेयर और थे, ठीक है। तो इसी तरीके के ब्रेकआउट के बाद उन्होंने बहुत ही अच्छा हम लोगों को रिटर्न दिया है। इंपॉर्टेंट थिंग ये है, चलिए अभी हम लोग वीकली टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं और फिर हम लोगों को यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम से पता चलेगा कि कितनी ढेर सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो अगर मैं यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करूँ तो कुछ इस टाइप से ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ होगा। सेकेंडली नीचे की ओर भी एक हम लोग यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करें तो इस टाइप से होगा। तो अगर हम लोग इसको देखेंगे तो ये इस चैनल के अंदर अराउंड, ठीक है, ये अक्टूबर 2021, नवंबर 2021 से इसमें फंसा हुआ है। इसमें जाने के बाद देखेंगे ऊपर की ओर गया, नीचे गया, फिर ऊपर जाने के बाद नीचे गया एंड अभी ऊपर की ओर गया है सीधे यहाँ और 480 के आसपास से, ठीक है, 480 के आसपास यहाँ पे 4-5 वीक मतलब लगभग एक महीना यहाँ पे हॉल्ट किया है। इंतजार करने के बाद ये ब्रेकआउट देखिए फिर से ऊपर की ओर निकल रहा है। अगर हम लोग वन डे टाइम फ्रेम पे फिर से जाते हैं और वन डे टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये वन वे रैली नहीं है, आप इसको ऐसा नहीं बोल सकते ये वन वे गया है, क्योंकि यहाँ गया, यहाँ जाने के बाद इसने लगभग एक महीना यहाँ पे रेंज बनाया, नया एक्युमुलेशन जोन बना, उसके बाद फिर से ब्रेकआउट हुआ। इस ब्रेकआउट के बाद फिर से इसको यहाँ पे देखेंगे ऊपर से फिर से इसको रेजिस्टेंस मिला, फिर नीचे आया एंड फिर से इसने इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर की ओर निकला है। तो अगर यहाँ पे फिर से एक जोन बन जाता है तो हमारे लिए बेस्ट हो जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे 2-3 दिन भी अगर ये रुक जाता है, 1-2 दिन भी अगर यहाँ पे रुकता है, उसके बाद ब्रेकआउट देता है तो हमारे पास स्टॉप लॉस के लिए बहुत ही छोटी जगह होगी 540 के आसपास और हमारी एंट्री होगी 550 के आसपास, ठीक है। तो अगर 550 के आसपास एंट्री या 540 के पास एसएल है और ऐसे ब्रेकआउट लेवल को प्ले करने का मौका मिल रहा है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा क्वांटिटी ज़्यादा रख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि स्टॉप लॉस 10 रुपये का है तो थोड़ा सा क्वांटिटी ज़्यादा रख सकते हैं और फिर इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, पोजीशन बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है आने वाले समय में, अगर इन ट्रेंड लाइन को बहुत से क्लोजिंग प्राइस के ऊपर भी यहाँ पे ड्रॉ करते हैं तो उसके हिसाब से यहाँ पे ब्रेकआउट हो गया अगर हम लोग देख रहे हैं इस कैंडल को तो, ठीक है। तो जैसे ही नेक्स्ट डे यहाँ पे मॉर्निंग में मार्केट ओपन होगा, मैं इसको अपने वॉच लिस्ट में लगा के रखूँगा और इस कैंडल का जो हाई है अगर मैं चेक करूँ वो है 549.65। तो जैसे ही ये 550 को क्रॉस करेगा, ठीक है, अगर यहाँ पे 545 से लेके 550 के बीच में कहीं भी ओपन होता है तो मेरे लिए बेस्ट ओपनिंग होगी वो, और जैसे ही 550 को क्रॉस करेगा मैं 550 पे इसको बाई करूंगा और मेरा स्टॉप लॉस जो रहेगा, ठीक है, फिलहाल के हिसाब से जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा ये जो सेकंड लास्ट ग्रीन कैंडल है इसके जस्ट नीचे रहेगा, ठीक है। ये इसके नीचे भी रख सकते हैं और ये जो यहाँ पे कैंडल है, ये जो ब्रेकआउट कैंडल है इसके नीचे भी आप रख सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा यहाँ पे बड़ा स्टॉप लॉस रखूँगा और अपना क्वान्टिटी कम रखूँगा। तो अगर ये यहाँ से वन वे मोमेंटम करता है तो जो हम लोगों को ऊपर के ओर टारगेट देखने को मिल सकता है, तो हमारे पास अभी जो रेजिस्टेंस इसको मिलने वाला है 580 के आसपास मिलने वाला है, ठीक है। तो 580 से लेके ये 600 का पूरा जोन जो है ये एक तरीके का रेजिस्टेंस जोन है और यहाँ से इसको रेजिस्टेंस मिल सकता है। तो हो सकता है इसके बाद यहाँ पे थोड़ा ऊपर आ जाए, फिर थोड़ा सा इस तरीके से यहाँ पे वोलाटाइल हो जाए, क्योंकि एक रेजिस्टेंस जोन है तो यहाँ पे थोड़ा सा ये वोलाटाइल हो जाएगा। एंड उसके बाद साइडवेज जाके अगर इसको ब्रेक करता है तो बहुत ही जल्दी हम लोगों को इसके अंदर एक ऑल टाइम हाई देखने को मिलेगा। और ये 600 को जब यहाँ से ब्रेक करेगा, ठीक है, तो ये यहाँ पे जो भी रेंज बना के निकलेगा उतना हम लोग को ऊपर की ओर टारगेट मिलेगा। अभी हम लोग यहाँ पे नहीं बोल सकते कितना टारगेट मिलेगा, लेकिन जनरली अगर ये यहाँ पे ब्रेकआउट दे रहा है 550 के आसपास और ये 600 का है, तो हम लोग यहाँ से अराउंड 100 रुपीज़ या मिनिमम 50 रुपीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं ऊपर की ओर। मतलब 650 हमारे यहाँ से दूसरा टारगेट होगा और पहला टारगेट होगा 600 के बाद और उसके बाद दूसरा टारगेट होगा 700 का। ये ऊपर की सारी बातें हैं। अगर ये ब्रेकआउट देके ऊपर निकलता है और हमने पोजीशन बना लिया मान लेते हैं, ठीक है, तो स्टॉप लॉस हमारा इंटैक्ट है, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है, तब की ये सारी बातें चल रही हैं अभी। और दूसरी अगर हम बात करें यहाँ पे, जैसा कि ये यहाँ पे जैसे ब्रेकआउट दिया है, कल के दिन गैप डाउन ओपन होकर यहाँ पे ब्रेकआउट फेल हो जाता है। फेल होने के बाद ये कितना नीचे आ सकता है, तो इसका जो ब्रेकआउट लेवल है वो अराउंड 530 528 के आसपास है, तो इतना ही नीचे आ सकता है। और इतना नीचे आके अगर ये यहाँ पे 2-3 दिन जैसा मैं बता रहा था टाइम स्पेंड करने के बाद ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो हमारे लिए बेस्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे जब हमें एक रेंज मिल जाता है उस रेंज को हम लोग प्ले करेंगे और उसमें क्वांटिटी थोड़ा सा हम लोग सही रखेंगे, ताकि यहाँ पे हमें पता चल रहा है यहाँ पे आया और यहाँ पे फ्रेश बायर्स आए होंगे जो कि इसको और ऊपर की ओर लेके जा पाएंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत दिनों बाद इस रेंज का, इस चैनल का यहाँ पे ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल रहा है। और अगर ऐसा नहीं होता है, ऊपर की ओर ब्रेकआउट देने की बजाय ये नीचे की ओर ब्रेकडाउन दे देता है, तो ये सपोर्ट कहाँ पे लेगा, तो यहाँ पे देखेंगे 500 के आसपास इसने सपोर्ट लिया है, ठीक है, तो 500 के आसपास आके ये फिर सपोर्ट ले सकता है और उसके बाद फिर से यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने की कोशिश कर सकता है। तो ये 2-3 सिनारियो पॉसिबल है। कोई भी सिनारियो यहाँ पे रिपीट होगा तो हम लोग उसको अपने वॉच लिस्ट में लगा के देखेंगे एंड अपने हिसाब से जब भी इसमें कोई भी ब्रेकआउट होगा तो हम लोग इसमें पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। जब भी ये ब्रेकआउट दे रहा होगा तो मैं टेलीग्राम चैनल में आपको शेयर कर दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और कोई भी डिसीजन लेने के पहले आपको अपनी analysis कर लेनी चाहिए एंड आपको बहुत ही कम क्वांटिटी में किसी और के analysis पे कोई भी पोजीशन बनाना चाहिए अगर आप टेस्ट करने के लिए बना रहे हैं तो, ठीक है। अदरवाइज अपनी analysis करिए एंड उसके बाद डिसाइड करिए कि आपको कितना क्वांटिटी लेना है और क्या करना है। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.